5 सितंबर 2022 ये वो दिन था जब मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने एनडीए का साथ छोड़कर महागठबंधन की bihar में सरकार बना ली। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. मुख्यमंत्री Nitish Kumar पिछले नौ महीने से विपक्षी दल की एकजुटता की मुहिम में लगे हुए हैं। वो bihar से निकलकर अन्य राज्यों में जाकर वहां के मंत्रियों से मुलाकात कर रहे हैं और उनसे गुजारिश कर रहे हैं कि आने वाले 2024 के जो लोकसभा चुनाव होने वाली है उस पर bjp को अगर मात देना है, bjp को शिकस्त देना है तो हमें साथ होना होगा, हमें एकजुट होना होगा। कहीं ना कहीं ये मुहिम जो है, ये मेहनत जो है मुख्यमंत्री Nitish Kumar की रंग लाई है, जहां कल 23 जून bihar की इतिहास में और bihar की राजनीति में बेहद अहम दिन के जान, नाम से जाना जाएगा। कल 15 दल के 25 नेता राजधानी Patna मौजूद थे। राजधानी Patna में विपक्षी दल की बड़ी बैठक हुई और ये कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar की मेहनती है जो पिछले 9 महीने से ये चल रही थी, वो कल रंग के रूप में निखर कर बाहर आई है। bihar में सरकार बदलने के बाद उनका पहला दिल्ली दौरा 5 सितंबर को हुआ। उनकी पार्टी इससे पहले भी साफ कर चुकी थी कि Nitish Kumar bjp को छोड़ने के मूड में नहीं है। केसी त्यागी ने कहा था कि नीतीश अब देश भर का दौरा करेंगे। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले भाजपा विरोधी विपक्षी दल को एक साथ लाने के महामिशन पर निकलेंगे। नौ महीने के दौरान नीतीश की मेहनत का नतीजा निकला। शुक्रवार को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के शब्दों में कश्मीर से कन्याकुमारी तक के विपक्षी दलों के नेता भाजपा से लोहा लेने को Patna में जमा हो गए। लेकिन सवाल यही है कि क्या इस महाजुटान में 2024 के चुनाव में नजारा बदलेगा? 5 सितंबर 2022 को जब Nitish Kumar महागठबंधन के मुख्यमंत्री के तौर पर दिल्ली आए तो तीन दिन टिककर रहे। इस दौरान नौ विपक्षी नेताओं से मिले। पहले दिन उनकी मुलाकात कांग्रेस के अब पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से हुई। फिर उसी दिन वो जेडीएस नेता पूर्व सीएम एचडी कुमारस्वामी से भी मिले। अगले दिन दिल्ली जाकर सीएम अरविंद केजरीवाल और सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी और सीपीआई महासचिव डी राजा और इनेलो नेता ओम प्रकाश चौटाला से मिले। फिर अस्पताल में भर्ती यूपी के पूर्व सीएम मुलायम सिंह यादव से देखने गए। वहां सपा के अध्यक्ष अखिलेश यादव से मिले। तीसरे दिन नीतीश एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार और सीपीआई एमएलए महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य से मिले। तीन दिन रुके और नौ नेताओं से उन्होंने मुलाकात की।
नीतीश इसके बाद देश भर में घूमे, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, शरद पवार, उद्धव ठाकरे, बीजू पटनायक तक से मिलने आए। वहीं आपको बताते चलें कि मीटिंग बीजू पटनायक और चंद्रशेखर राव से नहीं आए। कुल मिलाकर नीतीश की पहल का असर सिर्फ चार नेताओं पर नहीं हुआ, जिनकी पार्टी जेडीएस, इनेलो, बीजेडी और बीआरएस अपने अपने राज्यों में कांग्रेस से लड़ रही है। नीतीश का प्लान क्लियर था कि विपक्षी एकता तभी सफल होगी जब उसमें कांग्रेस होगी। उसके बिना विपक्षी एकता का मतलब तीसरा मोर्चा बनाना हो जाएगा, जिसका फायदा bjp को मिलेगा। तो जहां एक तरफ मुख्यमंत्री Nitish Kumar नौ महीने से लगातार विपक्षी एकजुटता की मुहिम में लगे हुए थे, लगातार वो ममता बनर्जी से लेकर अरविंद केजरीवाल, अखिलेश यादव से लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस के नेता राहुल गांधी से मुलाकात किए, हर वो एक नेता से मुलाकात किए जो विपक्ष के तौर पर bjp के सामने है और कल उनकी मेहनत जो है वो रंग लाई। पंद्रह दल के पच्चीस नेता जो हैं इस मीटिंग में शामिल हुए और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar की जो मुहिम है, विपक्षी एकजुटता की मुहिम, वो कल सफल होते दिखी। आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा ये जो मेहनत है वो कितनी रंग लाई है। लेकिन फिलहाल तो मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जो मेहनत करनी शुरू की थी वो कल विपक्षी दल की मीटिंग में दिख गई थी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे News4Nation.